Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Institute of Advance Study in Science and Technology की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये वैकेंसी इनवाइट की गई है Institute of Advance Study in Science and Technology द्वारा, वो है आपके यहाँ पर वेरियस पोस्ट के लिए, जो कि है प्रोजेक्ट साइंटिस्ट पोस्ट। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर जो वैकेंसी आपकी है वो है फ्रेंड्स आपके यहाँ पर field worker, laboratory assistant, senior research associate और प्रोजेक्ट साइंटिस्ट टू पोस्ट के लिए। आप इसके लिए कर सकते हैं इसको अप्लाई ऑनलाइन, और लास्ट डेट आपको यहाँ पर दी गई है जो कि है 21 जून 2020। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप इसको कैसे आवेदन कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, और इससे रिलेटेड जो भी आपको जानकारी चाहिए या फिर जो भी आपको एलिजिबिलिटी कंडीशंस चेक करनी है वो आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में, जो कि जॉब रास्ता डॉट कॉम का लिंक हमने आपको प्रोवाइड कर दिया है। अब बात करते हैं इसके ऑनलाइन आवेदन के बारे में। तो फ्रेंड्स आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं उस पोस्ट के सामने जो आपको यहाँ पर अप्लाई का लिंक दिया है आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वाला जो पेज है ये आपका ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है और इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका नाम देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पासवर्ड जनरेट करना है। अब जो ये पासवर्ड है वो आप कैसा जनरेट करेंगे, तो इसके लिए आपको नीचे एक नोट सेक्शन दिया गया है जिसमें 8 से 15 कैरेक्टर का पासवर्ड आपको बनाना है, एक लोअर केस, एक अपर केस, एक न्यूमेरिकल डिजिट और एक स्पेशल कैरेक्टर। ये चारों चीजें आपके पासवर्ड में होनी चाहिए अगर इस पासवर्ड को आप बनाना चाहते हैं तो। तो आप एक अपर केस यूज कीजिएगा, कैपिटल लेटर्स, साथ में लोअर केस यूज करें, एक यहाँ पर नंबर्स यूज करें 1 से लेकर 9 तक, और special character at the rate, star, hash आप कोई भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है आपके मेल आईडी का। आपकी जो भी active and valid mail ID है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। ये फिल करने के बाद नीचे आपको दिया गया है सिक्योरिटी कोड ऑप्शन, तो सिक्योरिटी कोड जो भी आपको मिलेगा वो आप टाइप करेंगे। और ये टाइप करने के बाद फ्रेंड्स आपको नीचे रजिस्टर का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ से इसको रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा। और इसके बाद आप लॉगिन पेज पर जाएंगे। लॉगिन पेज पर जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो आपकी मेल आईडी है वो आपको यहाँ टाइप करनी है, साथ में आपने जो पासवर्ड जनरेट किया था वो आपको देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स जो ये पासवर्ड है और ये देने के बाद ये कैप्चा कोड है ये फिल करने के बाद आप यहाँ से इसको सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपको दिक्कत आ रही है यहाँ पर लॉगिन करने में या फिर ये लॉगिन नहीं हो रहा है, तो आपने जो भी ये मेल आईडी फिल की है इसको आप ओपन करें और उसके बाद उसमें जो इनबॉक्स है इसमें आपको एक मेल मिलेगा और मेल में अपनी फ्रेंड्स आपको एक लिंक मिलेगा जो कि आपको वेरीफाई करने के लिए है। आपकी इस मेल आईडी को आप वहां से वेरीफाई कर सकते हैं और वेरीफाई करने के बाद आप यहां से इसको सबमिट करेंगे तो आपका लॉगिन इसमें हो जाएगा। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो जो वैकेंसीज यहाँ पर इस समय एक्टिव है उसकी जानकारी आप यहाँ देख सकते हैं, जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर 2, 243 एंड 244 ये यहाँ पर आपकी एक्टिव है जिनके लिए अप्लाई कर सकते हैं और कब से कब तक ये वैलिड है वो आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई नाउ वाले सेक्शन पर आप क्लिक करेंगे और आपका जो ये ऑनलाइन फॉर्म है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपके इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको जो डिटेल्स हैं वो आपको देखने को मिल जाती हैं। टाइप ऑफ इंटरव्यू आप नॉर्मल देना चाहते हैं, वॉक इन इंटरव्यू करना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। प्लेस ऑफ इंटरव्यू फ्रेंड्स आप ऑनलाइन देना चाहते हैं या फिर गुवाहाटी में आकर देना चाहते हैं वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। पोस्ट अप्लाइड आपकी यहाँ पर आ जाती है। इसके बाद यहाँ पर है फादर नेम का ऑप्शन, तो आपको अपना जो फादर नेम है वो आपको यहाँ फिल करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी कैटेगरी है जनरल, ओबीसी या फिर एससी या एसटी, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर फिल करना है आपका मदर नेम, जो कि आप यहाँ पूरा नाम फिल करेंगे। आपका जेंडर, आपका डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। आपकी जो ईमेल आईडी है, नेशनलिटी है वो आपकी यहाँ पर आ जाती है। आपका एज क्राइटेरिया लास्ट डेट पर काउंट होकर ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। आपका जो भी एड्रेस है, पूरा एड्रेस जो आप लिखते हैं वो आप यहाँ पर इस सेक्शन में लिख देंगे। तो आपका एड्रेस आपको बिल्कुल सही सही पूरा एड्रेस जो भी आप लिखेंगे वो आपको यहाँ पर किसी भी कंडीशन में सही लिखना है। और इसके बाद फ्रेंड्स अगर ये दोनों एड्रेस सेम है, सेम इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल का ऑप्शन है, यहाँ पर आपकी मेल आईडी आप दोबारा दे सकते हैं। आपका टेलीफोन नंबर अगर आपके पास है, आपके पास मोबाइल नंबर है टेन डिजिट का तो आप वो दे सकते हैं, या इस मोबाइल नंबर के अलावा भी अगर आपके पास कोई अदर नंबर है तो आप उसकी जानकारी भी यहाँ पर दे सकते हैं। तो ये बेसिक जानकारी है जो कि आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। इसके बाद है आपका एकेडमिक क्वालिफिकेशन या एकेडमिक परफॉर्मेंस का ऑप्शन। अब यहाँ पर देखिए जो ऑप्शंस आपको फिल करने हैं उसमें आप जो भी यहाँ पर पोस्ट सेलेक्ट कर रहे हैं उसमें जो आपसे मांगा है वो तो कम से कम आपको फिल करना होगा। जैसे फील्ड वर्कर की बात करें तो एसेंशियल मांगा है ग्रेजुएट इन साइंस, तो ये तो आपके पास होना ही चाहिए। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ईयर ऑफ पासिंग आपको देना है, इसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम आपको देना है, इसके बाद सब्जेक्ट, कोर्स या स्पेशलाइजेशन आप दे सकते हैं। तो टेंथ के लिए कोई सब्जेक्ट नहीं होती है तो आप यहाँ पर ऑल जनरल सब्जेक्ट लिख सकते हैं। बाकी अदर सब्जेक्ट जैसे टेन प्लस टू की बात करेंगे तो हम यहाँ पर अपनी जो स्ट्रीम है, साइंस है वो, या फिर आपने आर्ट्स से की है वो आप लिख सकते हैं। बाकी जो भी आपकी स्ट्रीम है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। सबसे पहले मार्क्स ऑब्टेन की बात कर लेते हैं, तो आपके कितने नंबर आए हैं वो आपको देना है, कितने में से आए हैं वो आपको देना है। इसके बाद आपका सीजीपीए है तो सीजीपीए सेलेक्ट कीजिए, अगर आपका परसेंटेज है तो परसेंटेज सेलेक्ट कीजिए, अगर यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल है तो नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सीजीपीए या परसेंटेज ऑफ मार्क्स की आपको एंट्री करनी होगी, तो जो भी आपकी परसेंटेज है वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। अभी मैं यहाँ पर अभी सैंपल के तौर पर लिख देता हूँ, तो आपको कुछ इस तरह से पास जो आपकी परसेंटेज है उसकी एंट्री करनी है। क्लास, डिवीजन या ग्रेड उसके आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। ऐसे ही टेन प्लस टू में आपने इसको कब पास किया है, आपका बोर्ड का नाम क्या है, और इसके अलावा आपकी सब्जेक्ट्स के नेम या फिर कोर्स का नाम या फिर स्पेशलाइजेशन आपने किस में की है, तो हमने ये साइंस में की है तो हम यहाँ पर साइंस लिख देते हैं। इसके बाद मार्क्स ऑब्टेन कितने हैं, कितने में से नंबर आपके आए हैं, सीजीपीए है, परसेंटेज है, सेम आपको एंट्री करनी होगी। इसके बाद ग्रेजुएशन की बात करें तो आपने यहाँ पर ग्रेजुएशन किस में की है वो आपको देना है।
आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो आपको देना है, आपका बोर्ड का नाम क्या है, इसके अलावा सब्जेक्ट्स कौन कौन सी है उसकी जानकारी आपको देनी है। अगर मेजर सब्जेक्ट जो है वो आप दे सकते हैं या फिर आपकी तीन मेजर सब्जेक्ट्स की जानकारी भी आप यहाँ दे सकते हैं। Marks obtain, total marks, CGPA, percentage की जानकारी आपको देनी है। सेम ऐसे ही मास्टर डिग्री की बात करें तो मास्टर डिग्री आपने की है तो मास्टर डिग्री की डिटेल भी आपको कुछ इस तरह से ही फिल करनी होगी। अगर किसी वैकेंसी में पीएचडी मांगी है तो आप पीएचडी की जानकारी भी इसी तरह से यहाँ पर फिल करेंगे। तो जो भी आपकी पोस्ट है उसमें जो मांगा है वो आपको जानकारी यहाँ फिल करनी होगी। इन क्वालिफिकेशन के अतिरिक्त भी अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो आप ये other one and other two का जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर आप दे सकते हैं, नहीं तो आप इनको ब्लैंक छोड़ेंगे। कोई अदर प्रोफेशनल ट्रेनिंग अगर आप अंडरग्राउंड है तो या फिर आप यहाँ पर भी दे सकते हैं, नहीं तो आप इसको भी ब्लैंक छोड़ेंगे। इसके बाद है आपका पास्ट एम्प्लॉयमेंट या एक्सपीरियंस। तो अगर फ्रेंड्स आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो सबसे पहले आपकी पोजीशन का नाम देना होगा, किस पोजीशन पर आप काम करते थे, किस कंपनी या किस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते थे, नेम ऑफ द प्रोजेक्ट क्या था, डिपार्टमेंट का नाम क्या था जिसके अंदर आप काम करते थे, पीरियड्स ऑफ डेट आपको बतानी है कब आपने जो है काम किया है यहाँ पर, और लास्ट जो सैलरी है, पेड डाउन है वो कितना है आपका, उसकी जानकारी आपको देनी है। अगर आप यहाँ पर एक्सपीरियंस शो करते हैं और उस पोस्ट में मांगा है तो आप दे सकते हैं, और नहीं तो आप इसको ब्लैंक भी छोड़ देंगे। इसके बाद यहाँ पर है motivation to work in the area. तो फ्रेंड्स यहाँ पर एरिया में वर्क करने के लिए जो मोटिवेशन है वो आप दे सकते हैं, कोई भी अपने तरीके से, जैसे आप लिखना चाहें मैक्सिमम 200 वर्ड्स तक वो आप दे सकते हैं। इसके अलावा कोई अदर इन्फॉर्मेशन आप देना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर इस सेक्शन में दे सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको आना है और नीचे आने के बाद आपको जो ये सेव एंड कंटिन्यू का बटन मिलेगा इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद ही आपका फ्रेंड्स जो नेक्स्ट स्टेप है ये आपका ओपन होगा। अब यहाँ पर सबसे पहले जो सेकंड स्टेप है जिसमें आपके documents and photo and sign upload होंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है। इसके लिए फ्रेंड्स 110 केबी का साइज आपका मैक्सिमम है, 20 केबी मिनिमम साइज है। सिग्नेचर के लिए भी 20 से 50 केबी का साइज रखा गया है। जेपीजी या पीएनजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फोटो साइन अपलोड होने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है ऑप्शन मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट का, और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको मिलेगा क्लास ट्वेल्थ सर्टिफिकेट, क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपकी degree certificate, degree marksheet, PG certificate, PG की मार्कशीट। तो फ्रेंड्स ये आपको ध्यान रखना है, जिस भी पोस्ट पे अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट में आपसे जो जो मांगा है वो आपको अप्लाई करना होगा, यहाँ पर अपलोड करना होगा। जैसे आप पीजी डिग्री यहाँ पर, यहाँ पर कोई डिटेल आपने फिल नहीं की है, आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। बाकी आप जो है ट्वेल्थ की क्लास की डिटेल, आपको मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट हो गया, ट्वेल्थ का मार्कशीट हो गया, ये आपको अपलोड करना होगा। अगर आप फ्रेंड्स यहाँ पर S C, S T, P H या ओबीसी से फिल कर रहे हैं तो उसका सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो करिकुलम वेटे है, सीवी है, मतलब आपका जो रिज्यूम है वो आपको यहाँ अपलोड करना होगा पीडीएफ फॉर्मेट में। और यहाँ पर कोई अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है तो आप वो भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स हैं जब आप अपलोड कर देंगे आपको यहाँ पर सक्सेसफुली का मैसेज मिल जाएगा और आप यहाँ से इनको व्यू भी कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर इसको डिक्लेयर करके सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो लास्ट ऑप्शन है ये है आपके यहाँ पर फाइनल सबमिशन का। आप यहाँ पर अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर इसको एडिट करना चाहते हैं डॉक्यूमेंट्स अपलोड में या फिर पर्सनल डिटेल में, या फिर आप बिफोर जो है सबमिशन वेरीफाई करना चाहते हैं अपनी डिटेल्स को, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए आपको कोई भी गलती नहीं मिलती है, आपको लगता है सभी डिटेल सही है, उस कंडीशन में आप यहाँ से इसको फाइनल सबमिट कर देंगे। नहीं तो आप एक बार जाकर इन डिटेल को चेक कर सकते हैं और फाइनल सबमिशन के बाद आपको कोई भी यहाँ पर फ्रेंड्स एप्लीकेशन में एडिट करने की जो है आपको चांस नहीं मिलेगा। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अगर आप यहाँ पर देख लीजिए ध्यान से अपनी एडिट कर लीजिए डिटेल्स को, नहीं तो आप यहाँ से इसको फाइनल सबमिट करके अपना जो फॉर्म है वो कंप्लीटली सबमिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की Institute of Advance Study in Science and Technology की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, और फ्रेंड्स यहाँ पर इसका फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं इसके बारे में हमने इस वीडियो में बात की है। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए देखते रहिए A24 knowledge. And last, thanks for watching.